कोटा में कुरोणा संक्रमन का अखड़ा लगातार बढ़ रहा है ऐसे में मगबरा, केधुनी पोल, टिपरा, पाटन पोल इलाके अभी भी हॉट स्पॉर्ट बने वे हैं इन इलाकों को पुरी तरीके से सील कर दिया गया है तो वहीं इन इलाकों में जाने वाले मुख्यमारगों पर भी पुलिस की चाक्चुमत विवस्ता की गई है ताकि कोई अनावश्यक व्रक्ति अंदर प्रवेशना कर सके ऐसे में इन इलाकों में किस तरी की विवस्था है इसका जाइजा लिया हमारे संबादता जोगेंद्र महावने कोटा में लगातार कोरोना संक्रमेंट के मरीज सामने आ रहे हैं ऐसे में अब तक कोटा से 148 कोरोना पोजिटिव मरीजों की पुष्ठी हो चुकी है इन में से दो पुलिस कर्मी भी शामिल है तो वही आज चार कोरोना पोजिटिव मरीज और सामने आ रहे हैं जिसमें से तीन पाटन पोल के रहने वाले हैं जिस जगे में खड़ा हूँ यह है सुरज पोल का तीराहा आप पीछे देख लीजे पूरा पुलिस की चाक चोबर विवस्ता यहां पर कर रखी है और पुलिस की विवस्ता के लिए यहां पर टेंट भी लगा रहे हैं चाकि उनसे धूप से भी उनको बचाया जा सके सामने की तरफ जो आप गेट देख रहे हो यहीं से पूरा इलाका कैसोनी पॉल पाटन पॉल टिप्ता होते हुए आगे की तरफ निकलता और यहीं से ज़्यादतर कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आ रहे हैं तो वहीं यहाँ पूरी तरफ यहाँ पर पूरी तरह से कर फ्यू लगए गया है पूरी पुलिस यहाँ पर मुंस्तेदे हैं होम गार के ज़वान पर मुंस्तेदे लगाता तो यहां पर भी लोगों को यहां से निकलने की और यहां पर आने की अनुमती नहीं दी गई है क्योंकि कर्फिर गस्ट एरिये अंदर सारे के जो एरिये हैं वो अंदर बने हुए तो यहां से बाहर निकलने की अनुमती किसी को नहीं है हाँ जो आवश जो काम है उनके पास य लोगों को समझाए जा रहा है कि आप अनावशक तोर पर घरों से बाहर ना निकले अन्यता आपके खिलाब कारवाई भी की जाएगी तो यहाँ पर पुलिस की जिस सरे से भूमिका रही है वो एक तरह से काफी बड़ी भूमिका है जो लोगों को समझाने की आप प्रयास की ज जा रहा है कि आप कोरोना संक्रमेंट के चपेट में ना आए इसके लिए बहतर है कि आप घर पर रहें सेफ रहें परिवार के साथ रहें क्योंकि रमजान का महीना भी शुरू हो चुगा है तो कहीं नगे पुलिस कहीं से भी यहाँ पर ढिल देती हुए नदर नहीं आ रही पुलिस के लिए भी बड़ी चुनोती और जिला प्रिशाथन के लिए भी बड़ी चुनोती यहां पर साबित हो रही है जायोगी राजन भार दुआ जो केमरा परसन दीपक के साथ योगेंद महावर टेवन टीवी कोटा